चलिए, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है कि H D F C के नतीजे आए हैं क्वार्टर थ्री की और आय आठ हज़ार सात सौ करोड़, मुनाफा पाँच हज़ार छह सौ सत्तर करोड़, पाँच छह सात ज़ीरो करोड़ जो है ये मुनाफा यानी कि बॉटम लाइन कंपनी ने रजिस्टर की है क्वार्टर थ्री में। स्टॉक पे लगभग सवा दो परसेंट के आसपास का की बढ़त देखने को मिल रही है। लेकिन आपको कुछ और पॉइंट्स बता दूं जिसमें प्रोविजनिंग की फिगर भी मेरे पास है और प्रोविजनिंग जो है वो पचानवे करोड़ रुपए अक्टूबर दिसंबर तिमाही में रही है H D F C limited की वर्सेस एक सौ बीस करोड़। तो अगर आप मुनाफे की फिगर देखेंगे तो पाँच हज़ार छह सौ सत्तर करोड़ है और हम भी ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि पाँच हज़ार करोड़ के आसपास का मुनाफा जो है वो ये कंपनी रजिस्टर करेगी। स्ट्रॉन्ग कंट्रीब्यूशन दे रहा है इंडेक्स में आज के सत्र में, लगभग सवा दो परसेंट के आसपास की तेजी ऑलरेडी स्टॉक में बनी हुई है। एक मुश्त आय है तीन हज़ार छह सौ पचहत्तर करोड़ की, इसको फैक्टर इन जरूर करना होगा और इनफैक्ट इसका असर मुनाफे पे यानी कि बॉटम लाइन पे देखने को मिला है। कंसो मुनाफा छह हज़ार छह सौ सतहत्तर करोड़ है, लेकिन ये जो फर्स्ट जो मैं आपको फिगर बताई है पाँच हज़ार छह सौ सत्तर करोड़, ये स्टैंड अलोन बेसिस पे मुनाफा कंपनी ने रिपोर्ट किया है। कंसोलिडेटेड बेसिस पे छह हज़ार छह सौ पचहत्तर करोड़ की आ, आ, जो इनकम है यानी कि मुनाफा जो कंपनी ने रिपोर्ट किया दो हज़ार सात सौ अट्ठाईस करोड़ से जो बढ़ा है वाई एन वाई बेसिस पे। ये सालाना आधार पर रिजल्ट्स हैं जो आपकी स्क्रीन पे हैं। कंसो मुनाफा दो हज़ार सात सौ अट्ठाईस करोड़ से सीधा बढ़कर छह हज़ार छह सौ सतहत्तर करोड़। मेरे साथ पूजा, मेरे सहयोगी से मेरे साथ मौजूद हैं न्यूज रूम से। पूजा, फर्स्ट टेक में देखने में कैसे लग रहे हैं नतीजे?
जी, हमारे अनुमान के मुताबिक है और जितने नंबर्स के हम एक्सपेक्ट कर रहे थे वैसे ही आए हैं, लेकिन मुनाफे के फ्रंट पर काफ़ी शानदार नंबर्स है। देखना होगा कि इस बार जो प्रोविजनिंग हुई है वो किस तरह की हुई है। हम इतने बड़े बढ़त की उम्मीद भी कर रहे थे क्योंकि बैंक ने H D F C life में जो हिस्सा बेचा था उसके जरिए कंपनी ने करीब पाँच हज़ार दो सौ पचास करोड़ रुपए जुटाए थे और उसके सामने में कुछ एक मुश्त प्रोविजनिंग भी की गई थी, उसका एक एडजस्टमेंट आपको नंबर्स में ज़रूर देखने को मिलेगा। लेकिन इतने बढ़त की उम्मीद भी कर रहे थे। अवेटेड है एन आई ए नंबर्स क्योंकि वहां पर हमारा अनुमान था और शायद वहीं से एक अच्छा खासा सपोर्ट इन नंबर्स में देखने को मिल रहा है। एन आई ए में हमारा अनुमान था कि नौ परसेंट की बढ़त देखने को मिलेगी, आ, उसके कैलकुलेशन अभी थोड़े करने बाकी हैं, लेकिन फर्स्ट टेक में तो नंबर्स अच्छे दिखाई दे रहे हैं। ग्रॉस एन पी ए की बात करें तो वहां हमारा अनुमान था कि पॉइंट एट परसेंट के आसपास देखने को मिल सकता है नंबर्स, तो देखना होगा कि डिटेल्स अभी भी अवेटेड है कि किस तरह के नंबर्स।
ठीक है, तो फर्स्ट टेक में देखने में लग रहा है कि अनुमान के मुताबिक ही हैं नतीजे। जो मुनाफे की फिगर है वो दो हज़ार सात सौ अट्ठाईस करोड़ से बढ़कर छह हज़ार छह सौ सतहत्तर करोड़ है, लेकिन इसमें एक वन टाइम आय जो है वो कंपनी ने क्लॉक इन की है। एक और अपडेट मैं आपको बता दूं कि एक सौ पचास करोड़ यू एस डॉलर का बाजार से जुटाने को मंजूरी मिली है एम टी एन प्रोग्राम के तहत। यहां पर बोर्ड ने मंजूरी दी है कि कंपनी एक सौ पचास करोड़ यू एस डॉलर्स जुटाएगी, इसको बोर्ड ने मंजूरी दे दी है। टोटल इनकम की फिगर मेरे पास है आठ हज़ार एक सौ पचास करोड़ से बढ़कर आठ हज़ार छह सौ नब्बे करोड़ की और कंसोलिडेटेड बेसिस पे मुनाफा दो हज़ार सात सौ अट्ठाईस करोड़ से बढ़कर छह हज़ार छह सौ सतहत्तर करोड़ वन वे बेसिस पर आया है। स्टॉक पे कोई बड़ा इंपैक्ट नहीं क्योंकि आज सुबह से ही देखने की H D F C में एक अच्छी खरीदारी निचले स्तरों से बनती हुई नजर आई है। एसेट क्वालिटी स्टेबल स्टेबल रहने का ये अनुमान था, बिल्कुल उसी तर्ज पे नतीजे आए हैं। पूजा,
जी, ग्रॉस एन पी ए भी हमारा अनुमान था कि पॉइंट एट परसेंट के आसपास के नंबर्स देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि नंबर्स अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू होने वाली है तो उसमें और भी ज़्यादा डिटेल्स निकल कर आएंगे, उसमें और ज़्यादा नंबर्स निकल कर आएंगे। लेकिन अभी जो फर्स्ट टेक टेक आ रहे हैं नंबर्स के, वो हमारी उम्मीद के मुताबिक है। यहाँ पे स्टैंड अलोन नंबर ज़रूर देखना होगा। मुनाफा जो पाँच हज़ार करोड़ के आसपास का आया है वो हमारी उम्मीद से काफ़ी अच्छा है।
चलिए, तो अनुमान के मुताबिक ही कह सकते हैं क्योंकि स्टॉक पे कोई बहुत बड़ा रिएक्शन नहीं, लेकिन सोलह हज़ार आठ सौ सैंतालीस करोड़ ये अब कंसोलिडेटेड बेसिस पे आय जो है वो कंपनी के आपके सामने है। सोलह हज़ार आठ सौ सैंतालीस करोड़ जो क्वार्टर थ्री में कंपनी ने रजिस्टर की है। स्टैंड अलोन बेसिस पे आठ हज़ार छह सौ नब्बे करोड़ की आय है। मुनाफा कंसोलिडेटेड बेसिस पे छह हज़ार छह सौ सतहत्तर करोड़ का है, स्टैंड अलोन बेसिस पे पाँच हज़ार छह सौ सत्तर करोड़ का। तो इनलाइन एक्सपेक्टेशंस के बिल्कुल मुताबिक यहाँ पर कंपनी जो है वो रिपोर्ट करती हुई अपने नंबर्स। एसेट क्वालिटी में कोई बहुत बड़ा फेरबदल नहीं है, वो रिफ्लेक्ट हो रहा है इस समय बॉटम लाइन पे। हाँ, एक और पॉइंट ये था कि एक सौ पचास करोड़ यू एस डॉलर्स को जुटाने की एम टी एन प्रोग्राम के तहत एक सौ पचास करोड़ यू एस डॉलर्स जुटाने की बोर्ड ने मंजूरी दे दी है, वो भी कहीं ना कहीं स्टॉक पे आने वाले समय के लिए रिफ्लेक्ट करता हुआ नजर आएगा। लेकिन एक सौ चौवालीस परसेंट की ग्रोथ मुनाफे में डेफिनेटली यहाँ पर देखने को मिली है। आ, मेरे साथ टी एस हरिहर जी इस समय मौजूद हैं। हरिहर साहब नमस्कार, स्वागत है। सोलह हज़ार आठ सौ सैंतालीस करोड़ टॉप लाइन है सर, और छह हज़ार छह सौ सतहत्तर करोड़ का मुनाफा कंपनी ने क्लॉक इन किया। आपकी उम्मीद से बेहतर है या फिर in line?
No, I think it's better because आप ये देखोगे, इनके नेट मार्जिन देखोगे, रफली I think thirty three thirty four percent का नेट मार्जिन आ रहा है, जो कि नॉर्मल से स्लाइटली बेटर है।
Okay
तो I think definitely I would say it's better than expectation. अब तक एन पी ए के नंबर्स आए नहीं, I think N P A के नंबर्स देखने पड़ेंगे, but I think profitability definitely seems to be above expectation.
sir, revenue drivers H D F C limited के लिए आप क्या समझते हैं, आप गोइंग फॉरवर्ड किस पे सबसे ज्यादा फोकस रहेगा कंपनी का?
मुझे लगता है दो तीन चीजें, एक तो लो कॉस्ट हाउसिंग काफी बड़ा एक ड्राइवर रहने वाला है। हम्म। दूसरी बात, हमने हम यहाँ आने वाले समय ये भी देखेंगे कि H D F C के स्टेक से बाकी कंपनीज में ना कुछ हद तक I think H D F C से मोनेटाइज भी करेगा, तो ये भी I think कुछ हद तक इनके कैश फ्लोज में काम आएगा। पर सबसे बड़ी बात है कि बहुत एग्रेसिव अपना लोन बुक को एक्सपेंड कर रहे हैं। हम जानते हैं कि इन्होंने बहुत बड़ा फंड रेजिंग भी किया है इस साल में, तो I think loan book expansion बहुत बड़ा स्टोरी होने वाला है इनके लिए।
हम्म, तो fair value H D F C limited क्या मान के चलें, उन्नीस सौ पचास के लेवल पे है अभी, अगर मैं लॉन्ग टर्म टारगेट्स पूछूं आपसे तो?
हमें हमें लगता है कि प्रॉब्ली शॉर्ट टर्म में तो मुझे फुल्ली वैल्यूड लग रहा है, but medium to long term I think दो हज़ार चार सौ तक का हम अगले एक साल में इसका वैल्यूएशन देखते हैं।
अच्छा, लेकिन अब जो अभी थोड़ी देर पहले इकोनॉमिक सर्वे पेश हुआ उसमें साफ तौर पे कहना था कि जो लोअर इंटरेस्ट रेट है उसका बेनिफिट यहाँ पर जो है वो देखने को मिला। बहुत शुक्रिया आपका मेरे साथ जुड़ने के लिए हरिहर साहब और बात करने के लिए H D F C के नतीजों पर।
खैर चलिए, के के मिस्त्री H D F C vice chairman results पर बात कर रहे हैं, सुनते हैं।
Than the growth in the A U M. So whilst individual loans on a balance sheet basis have grown by nineteen percent, on an A U M basis, as I mentioned earlier, the growth has been seventeen percent.
As of thirty-first of December, we had a total of forty-one thousand three hundred seventy-two crores of loans which have been sold by us and on which we earn a weighted average return of one point two seven percent. So we earn income not just on loans which are appearing in the balance sheet, we also earn income on loans which have been sold by us. A lot of the lending that we saw in this last nine months has come from the from loans given to people in the economically weaker sections and in the lower income group. Now, under the definition, economically weaker section means people whose income is less than three lakhs a month, and lower income group means people whose income is less than, that's between three lakhs and six lakhs rupees. So out of the total loans that we did, thirty-nine percent of the loans were in respect of people in the E W S category and the L I G category, thirty-nine percent. On an average, we approved about eight thousand loans every month for people in the economically weaker section and in the L I G group. The growth in the loan approvals over the previous year in respect of the economically weaker section was thirty-two percent, whereas the growth in loan approvals in respect of people in the lower income group was thirty-nine percent. Average loan for people in the economically weaker section was ten point two four lakhs of rupees, and for people in the lower income group was seventeen point three eight lakhs. And this compares to an overall average loan size of about twenty-six point two lakhs. So the average loan size has actually come down in the course of this quarter compared to what it was in the previous quarter and the quarter prior to that. So last year, last quarter, for example, the average loan size was twenty-six point three lakhs. This quarter, it has come down to twenty-six point two lakhs. If you look at the balance sheet figure of outstanding loans and break that up between how much relates to individual loans, how much is corporate loans, how much is developer loans, how much is lease rental discounting loans, the breakup would be as follows. Individual loans constitute seventy-two percent of the total loan book on an A U M basis. Construction finance constitutes thirteen percent of the A U M on, a, on, a, on an A U M basis. Lease rental discounting constitutes nine percent and corporate loans constitute six percent. So what we have seen in the course of this, this year, this nine-month period, is that individual loans has kept rising. Lease rental discounting has shown a sharp increase during the course of the last nine months. Construction finance has been more or less stable at what it was in percentage.
चलिए, तो अभी तो दिन के उच्चतम स्तर पे है, लेकिन जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो ये कि पैंतीस हज़ार करोड़ के आसपास की रकम जो बॉन्ड के जरिए जुटाएगी H D F C limited, और एक्स्ट्रा प्रोविजनिंग की है एक हज़ार पाँच सौ पचहत्तर करोड़ की, वो भी कहीं ना कहीं अब बाजार जो है फैक्टर इन करेगा भाव पे। लेकिन फिलहाल पहले टेक में देखने में नतीजे अनुमान के मुताबिक नजर आ रहे हैं। स्टॉक दो परसेंट के आसपास की तेजी में।